ओम शांति, आप सबको स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे 26 अगस्त के ईश्वरीय वरदान की, जहां परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम अपनी बेहद की खुशी में रहें और जो सारी प्राप्तियां हुई हैं परमात्मा से, या उस ऊर्जा से, या वो शक्ति से, या अगर आप साइंस के हिसाब से जाएं तो वो क्वांटम फील्ड से, जैसे कि वो कहते हैं quantum field, infinite source, infinite being, infinite consciousness कहते हैं उस चीज़ को। लेकिन वो चीज़ नहीं है, वो एक कॉन्शियस बीइंग है, वो एक आत्मा है जो कि सुप्रीम आत्मा या परम आत्मा है, जिसको आप क्वांटम फील्ड कह रहे हैं या जिसको आप हायर एनर्जी, हायर पावर कह रहे हैं। लेकिन वो भी एक कॉन्शियस चेतना है, एक ऊर्जा है जिसका खुद का मन है, खुद की फीलिंग्स हैं और खुद के संस्कार हैं, और वो सबसे पवित्र है। और उसके साथ में अगर हमने सारे अपनी कॉन्शियसनेस को मिला दिया तो हम जो भी साधारण कर्म भी कर रहे हों, आप घर में पोछा लगा रहे हो, खाना पका रहे हो, बर्तन मांज रहे हो, ऑफिस जा रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, आप सब कुछ सेम औरों के जैसे ही करते हुए दिखाई दोगे, लेकिन आपकी कॉन्शियसनेस अलग रहेगी। आप डिटैच होकर के बिना कोई फीलिंग्स के साथ में ना बहुत खुश हो गए कुछ हो गया अच्छा, ना बहुत दुखी हो गए कुछ नहीं हुआ अच्छा, आप वो न्यूट्रल फीलिंग्स के साथ में करोगे, लेकिन फिर भी इंजॉय करते करोगे। अब कुछ लोग कहते हैं कि न्यूट्रल फीलिंग्स के साथ में करें तो हम कुछ अच्छा हो तो हम बहुत खुश ना हो, बहुत एंजॉय एंजॉयमेंट में ना रहें। ये इंजॉयमेंट बाहर की दिखाने वाली नहीं है, ये अंदर की इंजॉयमेंट है, परमात्मा कहते हैं, जिसमें कि आप अंदर से नाचते हो लेकिन बाहर से नाचने की जरूरत नहीं है आपको। हाँ, आप नाच सकते हो लेकिन बाहर से दिखावा करके नाचने की जरूरत नहीं है। ये अंदर की खुशी है जो कि आत्मा को महसूस होती है, एक आनंद है जो कि आत्मा को महसूस होता है, इररिस्पेक्टिव कि आपके आसपास क्या हो रहा है। यही चीज हम ब्रह्मा कुमारी में सीखते हैं, यही हायर स्टेज में हम जाने की कोशिश करते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि सर्व प्राप्तियों की खुशी में उड़ते हुए मंजिल पर पहुंचने वाले स्मृति स्वरूप भव। ये प्राप्तियां क्या है इसको हम समझेंगे। ब्राह्मण जीवन में आदि से अब तक जो भी प्राप्तियां हुई हैं उनकी लिस्ट स्मृति में लाओ और सार स्वरूप में यही कहेंगे कि अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मण जीवन में। अब देखिए, फिजिकल वर्ल्ड के हिसाब से धन दौलत हो गया, आपके पास में नाम मान शान हो गया, आपके पास में चीजें हो गई, वस्तु हो गई, गाड़ी हो गया, बंगला हो गया, आपके टाइटल्स हो गए, ये फिजिकल वर्ल्ड में अप्राप्त वस्तुएं नहीं है। सपोज परमात्मा कहते हैं कि अगर आपके जीवन में ये चीजें प्राप्त नहीं है, हंड्रेड परसेंट, ट्वेंटी परसेंट है, थर्टी परसेंट है, दुनिया भी आपको नाम मान शान नहीं मिला हुआ है, लोग आपको पूछते नहीं हैं, लोग आपके आपके फिजिकल स्वरूप को बहुत सुंदर नहीं कहते हैं, आपको कुछ अच्छे कमेंट्स नहीं मिलते हैं अपने बारे में, और आपको धन की इतनी प्राप्ति नहीं, आपका बैंक बैलेंस कुछ करोड़पति हो जैसा लखपति हो जैसा नहीं है, लेकिन आपके पास में अगर मन बुद्धि का खजाना है अगर आपको एक नॉन फ़िज़िकल वर्ल्ड, एक पराभौतिक दुनिया से अगर आपका लिंक हो चुका है तो आप जितना है आप उतने में ही आप संतुष्ट रहते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि आप उसमें जब संतुष्ट रहते हैं तो ऑटोमेटिकली और भी चीजें बढ़नी शुरू हो जाती हैं। और करवाने वाला कौन होता है उसमें? परमात्मा। आपको संकल्प भी देने वाला परमात्मा होता है। इसलिए कहा जाता है भक्ति में कि जो भी करवाता है भगवान करवाता है। ये तभी पॉसिबल है जब हम परमात्मा से लिंक्ड हों और परमात्मा की ही सोच हमारी सोच हो, तो वो परमात्मा भी हमसे बड़े कार्य कराता है। दुनिया वालों को लगेगा कि आप कर रहे हो, आपको इच्छाएँ, आपकी वो सारी प्रालब्ध करने की इच्छाएँ, आपको बड़ी बड़ी इच्छाएँ, आपको धनी बनने की इच्छाएँ, लेकिन करवाने वाला परमात्मा है। और परमात्मा दिलवाता भी उसी को है जिसकी सोच कुछ देने की होती है, ना कि लेने की होती है। और जिसने अगर जबरदस्ती की चीजें ली हुई हैं दुनिया से, जबरदस्ती जैसे मैनिपुलेशन करके, धोखा दे करके और डर दिखा करके और उलट फेर करके उसने अगर प्राप्तियाँ भी कर ली हैं दुनिया में, फिजिकल वर्ल्ड में, वो लंबे समय तक नहीं रहती हैं। और या तो अगर रह भी जाती हैं तो उसके जीवन में कहीं ना कहीं परिवार में प्रॉब्लम, कहीं ना कहीं संबंधों में प्रॉब्लम, कहीं ना कहीं सेहत में प्रॉब्लम रहती है। हम बात कर रहे हैं होलिस्टिक। होलिस्टिक मतलब कि पाँचों चीजें, धन भी है, रिलेशनशिप्स भी अच्छे हैं आपके, आपका तन भी अच्छा है आपका, ये सारी चीजें मिला करके आगे चलना, जो कि परमात्मा हमें प्राप्ति देते हैं राजयोग मेडिटेशन से। तो ये सारी प्राप्तियाँ अगर आपको याद रहें, फिजिकल प्राप्ति की बात नहीं हो रही है, ये सारी हैं आत्मिक चेतना की प्राप्तियाँ। तो ये सारी प्राप्तियाँ तब हो सकती हैं जब आत्मिक चेतना पवित्र हो। तो ये सारी जब प्राप्तियाँ होती हैं तो आपको इनसे कोई लगाव नहीं रहता। उस स्टेज तक पहुँचना है। आप कमा रहे हैं, आप आगे बढ़ रहे हैं जीवन में, लेकिन आपको उससे कुछ नशा नहीं चढ़ता, अहंकार नहीं आता, आप उससे बहुत खुश नहीं हो जाते हैं कि आज मेरा ये काम हो गया, आज मेरा ये बन गया, आज मैंने गाड़ी खरीद ली, आज मेरे को प्रमोशन मिल गया, आज मेरी जॉब लग गई। आप सदा ही एक ही स्टेज में रहते हैं, जिसको कि हम कहेंगे न्यूट्रल स्टेज, जो कि सदा खुशी की स्टेज है। यानी कि एक दिन बहुत एक्साइटेड हो गए और किसी दिन काम नहीं हुआ तो बहुत मूड ऑफ हो गया। ये स्टेज नहीं, ये दुनिया वालों की स्टेज है जिनको दुनिया में मेहनत करके हर चीज करनी पड़ती है। लेकिन परमात्मा कहते हैं मैं तुम्हें मेहनत से मुक्त कर रहा हूं। तो परमात्मा कहते हैं उनकी लिस्ट स्थिति में लाओ तो सार रूप में वही कहेंगे कि अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मण जीवन में। और ये सब अविनाशी प्राप्तियाँ हैं, विनाशी प्राप्तियाँ नहीं है। धन संपत्ति नाम मान की प्राप्तियों की बात नहीं हो रही है। परमात्मा कह रहे हैं अविनाशी प्राप्तियाँ हैं। इन प्राप्तियों की स्मृति इमर्ज रूप में रहे, अर्थात स्मृति स्वरूप बनो तो खुशी में उड़ते मंजिल पर सहज ही पहुँच जाएँगे। मंजिल क्या है? सदा खुश। निंदा स्तुति।
मान अपमान, लाभ हानि में एक समान रह पाएंगे। यही परमात्मा चाहते हैं और यही आध्यात्म का रहस्य है और यही आध्यात्म की अंतिम भी हमारी चुनौती भरी हमारी जो लास्ट स्टेज है, ये वही है जिसमें निंदा स्तुति हो, नाम मान शान ना मिले, अपमान हो रहा हो किसी को, आपको मिले हुए अपमान मिले या नाम मान शान ना मिले आपको, या लाभ हो या हानि हो, लेकिन आप एक समान रह पाते हैं। परमात्मा कहते हैं फिर आगे, प्राप्ति की खुशी कभी नीचे हलचल में नहीं लाएगी, क्योंकि संपन्नता अचल बनाती है। आपको अचानक से कोई चीज अच्छी हो जाए, कोई अच्छी गुड न्यूज मिल जाए और आप बहुत ही संतुष्ट हो जाएं कुछ समय के लिए, फिर अगला दिन थोड़ा सा नीचा हो, फिर ऊपर हो। ये ब्राह्मण जीवन नहीं है। ब्राह्मण जीवन मतलब जिसको सारे राज समझ आ जाए, जिसको किसी चीज से कुछ लेना देनी, जो अपने ही जीवन में मस्त है, उसको सारे सारे साथी संबंधियों से भी कुछ इतना लगाव नहीं है कि उनके जीवन में क्या हो, क्योंकि उसको पता है, उसको इतना ज्ञान हो जाए कि परमात्मा सबको करवा रहा है सारे कर्म, और परमात्मा ही सबको अपने पास खींच करके लेके आएगा और सबकी डोर परमात्मा के हाथ में है। तो ये ज्ञान अगर आपके पास में आ जाए तो आप भी निश्चिंत हो जाएंगे, आप भी डिटैच हो जाएंगे और सदा खुशी में रहेंगे, सदा अपनी मस्ती में रहेंगे। कैसे करें ये सब कुछ, इसके लिए आप सेवन डेज का कोर्स करिए ब्रह्मा कुमारी इसमें। इसी के साथ ओम शांति।